अगर आप बीए के फिफ्थ सेमेस्टर में हैं और आपके पास पंजाबी कंपलसरी है और आपका कॉलेज पीयू के अंडर आता है तो ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो में आप देखने वाले हैं पंजाबी कंपलसरी का 2023 का Question paper. अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप जो है पीयू की वेबसाइट से बुक का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसकी वेबसाइट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो पंजाबी compulsory का जो पेपर है फोर्टी फाइव मार्क्स का है, आपको इसमें तीन घंटे दिए जाते हैं। पहला जो इसमें क्वेश्चन है, ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਕਾਵਿ ਟੋਟਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰਸੰਗ ਸਹਿਤ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰੋ। जैसे कि फर्स्ट है, ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਬਾਤ ਜੇ ਆਖੇ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਦੀਜੇ, और दूसरा है, ਦੇ ਦਾਜ ਵਿਹੁਣੀ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਭਲੀ ਨਾ ਪਾਵੇਂਗੀ। तो इन दोनों में से किसी एक पर आपको जो है इसकी व्याख्या करनी है और ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ਐੜਾ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦਾ ਸਾਰ ਤੇ ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਲਿਖੋ। तो आपके पास दो जो है कविता कविता के नाम दिए हैं, ਤਪੀ ਤਪੀ ਲੂਹੀ ਲੂਹੀ और ਹੀਰ ਤੇ ਜੋਗੀ ਦੇ ਰੂਪ ਚ ਰਾਂਝੇ ਦਾ ਸਵਾਂਗ। तो इसमें से आपको किसी एक पर जो है सार लिखना है और इसका केंद्रीय भाव लिखना है और ये दस नंबर का है, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन आ जाता है, इसमें है ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਅੱਠ ਪ੍ਰਸ਼ਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਪੰਜ ਦੇ ਉੱਤਰ ਦਿਓ। तो आपके पास टोटल यहाँ पे एट क्वेश्चन है, मैं थोड़ा जूम भी कर दूँगी। इसमें से आपको पाँच लिखना है। पहला है, ਐਸੀ ਲਾਲ ਤੁਝ ਬਿਨੁ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ। फिर है खुरासान ਖਸਮਾਨਾ ਕਿਹਾ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ ਮੁਗਲ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹੜੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੱਲ ਸੰਕੇਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਹੈ ਬਿਸਰੀ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤੀ ਪਰਾਈ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਹੈ ਜੋ ਨਰੂ ਦੁੱਖ ਮੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਜੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਨਿਰਲੇਪ ਰਹਿਣ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋਈ। ਬਾਉੜੀ ਦੇ ਤਬੀਬਾ ਕਾਫੀ ਦੀ ਲੋਕਣ ਕੌਣ ਹੈ। ਇੱਛਰਾਂ ਇੱਛਰਾਂ ਤੇ ਸਲਾਵਾਨ ਦੀ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਕਵਿਤਾ ਦਾ ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਲਿਖੋ। ਮੱਧਕਾਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਵਿ ਸੁਰਾ ਕਾਵਿ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਰਤਕਾਰਾਂ ਦੀ ਰਚਨਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। तो ये एक एक नंबर का आपको क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है। पाँच अटैम्प्ट करोगे तभी आपको पाँच नंबर मिलेंगे। तो एक एक नंबर के हिसाब से आप कर देना अटैम्प्ट अच्छे से। Then third number question है, ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਵਿਸ਼ਾ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਪੈਰਾ ਚਰਨਾ ਰਚਨਾ करो। तो पैराग्राफ आपको जैसे इंग्लिश में भी लिखने को आता है तो वैसे सेम आपको पंजाबी में ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, बेरोजगारी, ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ, सोशल मीडिया। तो काफ़ी इजी है ये पैराग्राफ लिखना, ये तो हर कोई कर सकता है, ठीक है। एंड ये आठ नंबर का है आपका। फिर है चौथा क्वेश्चन, ਗੁਰਮੁਖੀ ਕਿਵੇਂ ਚੰਗੀ ਤੇ ਆਦਰਸ਼ ਲਿਪੀ ਹੈ, खोल के बयान करो। तो गुरमुखी कैसे जो है एक अच्छी आदर्श लिपि आपको बताना है, एक्सप्लेन करना डिटेल में।
नहीं आता है तो दूसरा ऑप्शन भी है। ਗੁਰਮੁਖੀ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਕੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ, ਸੰਖੇਪ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਰਚਨਾ करो। तो गुरमुखी का पंजाबी के साथ जो भी रिश्ता है वो आपको बताना है। यहाँ पे सात नंबर का ये। Alright, and then question number आप पाँचवा आता है यहाँ पे, ਕਿਰਿਆ ਵਾਕਾਂਸ਼ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਲਿਖੋ ਤੇ ਇਸ ਦੀਆਂ ਕਿਸਮਾਂ ਦੱਸੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਾਕਾਂਸ਼ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ, छः नंबर का। तो ग्रामर पार्ट भी आपको अच्छे से करना है। फिर है ਐੜਾ, ਉਹ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮੁੰਡਾ ਹੱਸ ਰਹੇ ਹੈ, ਵਾਕ ਨੂੰ शुद्ध करके लिखना है, ठीक है। इसमें आपके पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, चार दिए हैं, चारों के चारों अटैम्प्ट करने हैं और ये चार नंबर का है, ठीक है। फिर ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, नाम वाक्यांश चुनना है, इसमें आपको यहाँ पे लिखा भी है क्या करना है, इस चीज़ को आप ध्यान से पढ़ना। ਫਿਰ ਜੇਕਰ ਉਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅਖਬਾਰ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਮੁੱਖ ਕਿਰਿਆ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰਕੇ ਲਿਖਣਾ यहाँ पे। ਫਿਰ ਚਾਰ ਉਸ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਸਨ ਅਤੇ ਦੋ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਸਨ, योजक ਪਛਾਣਨਾ इसमें। तो आपने ये देखा, इतना इजी Question paper आया था। I hope so आप फटाफट फटाफट से पढ़े, अपना पंजाबी का चैप्टर कंप्लीट करें, ठीक है, और पेपर को अच्छे से कर कर आए। बहुत आसान पेपर है, ऐसा नहीं बहुत मुश्किल है। अब फटाफट फटाफट पढ़ोगे, अब कुछ ना कुछ पेपर में ज़रूर लिख कर आओगे और आप पास आ जाओगे अच्छे नंबर से। So thank you guys for watching my this video. If you need another question paper, you can comment or you can check in the playlist. Thank you, bye.